प्रश्न है, यदि x और y दो ऐसे समुच्चय हैं कि x यूनियन y में 18, x में 8 और y में 15 अवयव हो, तो x इंटरसेक्शन y में कितने अवयव होंगे? तो चलिए हल करते हैं। जो राशियां दी गई है उसे हम लिख लेंगे। दिया गया है cardinality of x union y equal to 18, cardinality of x equal to 8 और कार्डिनलिटी ऑफ y ये 15 दिया गया है और हमें ज्ञात करना है x इंटरसेक्शन y। तो आपको ये पता है कि x यूनियन y की जो कार्डिनलिटी है ये कार्डिनलिटी होगी x की, इसमें हम y को ऐड करेंगे इसकी कार्डिनलिटी को, और x और y की कार्डिनलिटी के इंटरसेक्शन को हम सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो हमें ये मिल जाएगा। X यूनियन y की कार्डिनलिटी आपको दी गई है, ये है 18, x ये है 8, y की cardinality 15 minus cardinality of x intersection y। तो इसे जब आप हल करेंगे तो आप लिखेंगे cardinality of x intersection y equal to 23 minus, इसको ऐड करेंगे तो मिल जाएगा 23, ये आ जाएगा 18। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं इक्वल टू 5, या फिर लिखेंगे cardinality of x intersection y equal to 5, और यही हमें ज्ञात करना था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। 400 व्यक्तियों के समूह में 250 हिंदी तथा 200 अंग्रेजी बोल सकते हैं। कितने हिंदी तथा अंग्रेजी बोल सकते हैं यह हमें ज्ञात करना है। तो चलिए जो राशियां दी गई है उसे हम लिख लेते हैं। पहले एक वेन डायग्राम बना लेते हैं। मान लेते हैं कि ये एक यूनिवर्सल सेट है यू, यहाँ पर दो सेट है एच, जो सेट है ये हिंदी बोलने वाले व्यक्तियों को प्रदर्शित करता है और ये जो ई है ये अंग्रेजी बोलने वाले व्यक्तियों को प्रदर्शित करता है। तो हमें क्या दिया गया है कि 400 व्यक्तियों के समूह में, तो इसका मतलब ये कि हमें दिया गया है cardinality of H union E equal to 400, ये दिया गया है। जो हिंदी बोलते हैं उनकी जो कार्डिनलिटी जो है ये है 250, जो इंग्लिश बोलते हैं उनकी कार्डिनलिटी है 200।
तो आपको यह ज्ञात है कि cardinality of H union E जो होता है, ये होता है cardinality of H plus cardinality of E minus cardinality of H intersection E. आपने ये पढ़ा है cardinality of A union B, तो यहाँ पर ए को आप एच से रिप्लेस कर दीजिए और बी को ई से रिप्लेस कर दीजिए, तो आपको ये मिल जाएगा। तो ये क्या होता है, cardinality of A plus cardinality of B minus cardinality of A intersection B, उससे आपको ये मिला। जो जो वैल्यूज़ दी गई है वो रख दीजिए। ये हमें दिया गया है 400, ये हमें दिया गया है 250, ये हमें दिया गया है 200 minus cardinality of H intersection E, ये हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं 400 equal to 450 minus cardinality of H intersection E, या फिर आप लिखेंगे cardinality of H intersection E, 400 इधर जा करके माइनस हो जाएगा तो 500 माइनस 400 करेंगे तो आपको मिल जाएगा 50। और यही हमें ज्ञात करना था कि कितने व्यक्ति अंग्रेजी तथा हिंदी दोनों बोल सकते हैं। तो ये एच इंटरसेक्शन ई जो है ये है, और यही दर्शाता है कि जो व्यक्ति हिंदी और इंग्लिश दोनों बोल सकते हैं। अगला प्रश्न है, किसी विद्यालय के 600 विद्यार्थियों के सर्वेक्षण से ज्ञात हुआ कि 150 विद्यार्थी चाय, 225 विद्यार्थी कॉफ़ी तथा 100 विद्यार्थी चाय और कॉफ़ी दोनों पीते हैं। ज्ञात कीजिए कि कितने विद्यार्थी न तो कॉफ़ी पीते हैं न तो चाय पीते हैं। तो इसे हल करने के लिए हम पहले एक वेन डायग्राम बनाएंगे और फिर उससे हमें ज्ञात होगा कि क्या-क्या चीज़ें दी गई है। ये एक वेन डायग्राम है, you universal set है, ये सेट टी है, ऐसे व्यक्ति जो चाय पसंद करते हैं, और ये दूसरा सेट है सी जो कॉफ़ी पसंद करते हैं, और इसके अलावा एस ऐसे व्यक्ति हैं जो कि ना तो चाय पसंद करते हैं ना तो कॉफ़ी पसंद करते हैं। तो मान लेते हैं कि ये जो भाग है ये पी है, इन दोनों का जो इंटरसेक्शन है ये आर है, और ये जो भाग है ये क्यू है। तो यहाँ से जो दिया गया राशि है वो क्या कि 600 विद्यार्थियों का सर्वेक्षण किया जाता है। तो हम क्या लिखेंगे कि ये जो यूनिवर्सल सेट है, जो सारे अवयव होंगे वो यूनिवर्सल सेट में ही होंगे। तो इस तरीके से हमें यूनिवर्सल सेट में अवयवों की संख्या 600 दी गई है। अब कहा गया कि 150 विद्यार्थी चाय पसंद करते हैं, तो चाय जो है ये P plus are होगा, इसे हम लिख पाएंगे 150। दूसरा 225 विद्यार्थी जो है वो कॉफ़ी पसंद कर सकते हैं, तो यहाँ से वेन डायग्राम से हम लिख सकते हैं Q plus R equal to 225, और आर जो कि चाय और कॉफ़ी दोनों पीने वाले व्यक्तियों की संख्या को प्रदर्शित कर रही है, ये हमें 100 दिया गया है। तो ये जो मान है समीकरण तीन से हम समीकरण एक पे रख देंगे, तो समीकरण एक में यदि r equal to सौ रख दिया जाए तो हमें मिलेगा p plus hundred equal to one fifty, तो p equal to मिल जाएगा one fifty minus hundred, so that is p equal to fifty.
तो P का मान हमें मिल गया 50। इसी तरीके से दो में हम मान रख देंगे R का, तो मिलेगा Q plus hundred equal to two twenty five. तो लिखेंगे Q equal to two twenty five minus hundred, so Q equal to one twenty five. तो हमें मिल गया P, मिल गया Q। तो इस तरीके से हम वेन डायग्राम को उपयोग करके लिख सकते हैं cardinality of U equal to P plus Q plus R plus S. Cardinality of U ये हमें दिया गया था 600, P हमने निकाला है 50, Q हमने निकाला है 125, R हमें ज्ञात था 100 और S का मान हमें ज्ञात करना है। वो ऐसे व्यक्तियों की संख्या है जो ना तो कॉफ़ी पीते हैं और ना तो चाय पीते हैं। तो इसे जब हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा 600 equal to two seventy five plus S, और यहाँ से हम लिख सकते हैं S equal to six hundred minus two seventy five, और हमें मिल गया S equal to two, S equal to three twenty five, और यही हमें ज्ञात करना था। तो यह ऐसे व्यक्तियों की संख्या है जो कि न तो कॉफ़ी पीते हैं और न तो चाय पीते हैं। विद्यार्थियों के एक समूह में 100 विद्यार्थी हिंदी, 50 विद्यार्थी अंग्रेजी तथा 25 विद्यार्थी दोनों भाषाओं को जानते हैं। विद्यार्थियों में से प्रत्येक या तो हिंदी या तो अंग्रेजी जानता है। समूह में कुल कितने विद्यार्थी हैं यह हमें ज्ञात करना है। इसे समझने के लिए वेन डायग्राम बना लेते हैं, आसान हो जाएगा। ये एक यूनिवर्सल सेट है यू, ये हिंदी बोलने वाले व्यक्तियों को प्रदर्शित कर रहा है, ये अंग्रेजी बोलने वाले व्यक्तियों को प्रदर्शित कर रहा है। मान लेते हैं केवल हिंदी वाले पी है, हिंदी और अंग्रेजी जानने वाले मान लेते हैं कि ये क्यू है और सिर्फ अंग्रेजी जानने वाले आर हैं। तो इस तरीके से हम हल कर सकते हैं। वह यह कहा गया है कि 100 विद्यार्थी हिंदी जानते हैं, तो हिंदी जानने वाले P plus Q equal to हम लिखेंगे 100। फिर 50 विद्यार्थी अंग्रेजी जानते हैं, तो आप लिखेंगे Q plus R equal to 50। तथा 25 विद्यार्थी दोनों भाषाओं को जानते हैं, तो Q ही एक ऐसी संख्या है जो कि दोनों भाषाओं को जानने वाले व्यक्तियों की संख्या को प्रदर्शित कर रहा है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं Q equal to twenty five. तो P plus Q plus R जो होगा यही कार्डिनलिटी को प्रदर्शित करेगा यूनिवर्सल सेट की, या फिर कुल विद्यार्थियों की संख्या को प्रदर्शित करेगा। तो देखिए यहाँ से पहला समीकरण, ये दूसरा समीकरण है और ये तीसरा समीकरण है। हमें ज्ञात करना है P plus Q plus R। Q का मान 25 है, समीकरण दो में रख देंगे। तो समीकरण दो में जब हम मान रखेंगे Q equal to पच्चीस है, दो से 25 धन आर बराबर 50, तो यहाँ से आर इक्वल टू मिल जाएगा 25। और हमें ज्ञात करना है cardinality of U equal to P plus Q plus R. P plus Q का मान 100 दिया गया है, रख दीजिए। आर का मान 25 हमने ज्ञात कर लिया है। तो इस तरीके से कुल विद्यार्थियों की जो संख्या होगी वह इस प्रश्न के लिए 125 होगी। अब कुछ व्यवहारिक प्रश्न पर चलते हैं। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार है। 500 टेलीविज़न दर्शकों के सर्वेक्षण से ज्ञात हुआ कि दो सौ पचासी दर्शक फुटबॉल, एक सौ पंचानवे दर्शक हॉकी, 115 दर्शक बास्केटबॉल, 45 दर्शक फुटबॉल और बास्केटबॉल, 70 दर्शक फुटबॉल और हॉकी, 50 दर्शक हॉकी और बास्केटबॉल तथा 50 इन तीनों में से कोई भी खेल नहीं देखते हैं। इनमें से कितने तीनों खेल देखते हैं, पहला प्रश्न है। और दूसरा प्रश्न है, इनमें से कितने केवल एक ही खेल देखते हैं, यह हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ पर फुटबॉल, वॉलीबॉल और हॉकी ये तीन खेल हैं। तो यहाँ पर फुटबॉल, वॉलीबॉल और हॉकी तीन खेल हैं। तो इसके लिए हम एक वेन डायग्राम बना लेते हैं। मान लेते हैं कि एक यूनिवर्सल सेट यू है, तो सारे दर्शक जो होंगे वो यू में ही बिलोंग करेंगे। अब इसमें एक खेल है फुटबॉल, मान लेते हैं कि ये एफ है। इसमें एक खेल है वॉलीबॉल, मान लेते हैं कि ये इसका सेट जो है ये बी है। और इसके साथ में एक और खेल है हॉकी, इसे हम एच नाम देते हैं। अब यहाँ पर अलग-अलग क्षेत्र बने हुए हैं, इसे हम ए, इसे बी, इसे सी, इसे डी, इसे ई, इसे एफ और इसे जी तथा इसके अलावा जो इनका कॉम्प्लीमेंट है इसे हम एच नाम देते हैं। इसका मतलब ये कि ये जो सेट एफ है इसमें ए प्रकार के, बी प्रकार के, ई प्रकार के और डी प्रकार के, इस तरीके से अलग-अलग समुच्चयों में अलग-अलग अवयवों की संख्या होगी। तो जो प्रश्न में दिया गया है उन आंकड़ों का उपयोग करके हम A B C D E F G और एच के बीच में संबंध को बनाएंगे। तो पहला ये दिया गया कि 500 टेलीविजन दर्शकों का सर्वेक्षण लिया गया। तो इस तरीके से हम ये लिख सकते हैं A plus B plus C plus D plus E plus F plus G plus H, ये 500 के इक्वल होगा। इसे हम समीकरण एक नाम देते हैं। इसके बाद कहा गया कि दो सौ पचासी दर्शक जो हैं वो फुटबॉल पसंद करते हैं या फिर फुटबॉल देखते हैं।
तो फुटबॉल ये जो सेट है इसमें देखिए ए बी डी और ई ये सारे इसमें शामिल है। तो इस तरीके से हम लिखेंगे A plus B plus D plus E बराबर दो सौ पचासी। इसे हम समीकरण दो का नाम देंगे। अब तीसरा डेटा दिया गया है कि एक सौ पंचानवे दर्शक जो है वो हॉकी देखते हैं। हॉकी एच है, यहाँ पर देखिए डी ई एफ और जी ये सब एच में शामिल है। तो इस तरीके से हम लिखेंगे D plus E plus F plus G equal to one ninety five और इसे हम समीकरण तीन नाम देंगे। तो समीकरण तीन में थोड़ा सा और सरल करें तो हम लिख सकते हैं F plus G equal to one ninety five minus D plus E. देखिए ये डी प्लस ई है, इसे एक ब्रैकेट में हमने राइट साइड में शिफ्ट करके माइनस साइन लगा दिया है। तो F plus G equal to one ninety five minus D plus E ये हमें मिल जाएगा। इसका उपयोग हम आगे करेंगे। अब आगे जो डेटा दिया गया है 115 जो है वो बास्केटबॉल देखते हैं। तो बास्केटबॉल का जो सेट है वो बी है, बी सी ई और एफ, बी सी ई और एफ ये जो है ये बास्केटबॉल देखते हैं। और इस तरीके से इसमें 115 दर्शक हैं। इसे हमने चौथा समीकरण नाम दिया। अब आगे कहा गया कि 45 दर्शक जो है वो फुटबॉल और बास्केटबॉल खेलते हैं। तो देखिए ये फुटबॉल है और ये बास्केटबॉल है। तो फुटबॉल और बास्केटबॉल में जो अवयव कॉमन है वो आ जाएगा बी और ई। इनकी संख्या B plus E equal to हम लिखेंगे 45। इसे हम समीकरण पाँच नाम देते हैं। अब आगे कहा गया कि 70 फुटबॉल और हॉकी देखते हैं। तो फुटबॉल ये है और हॉकी ये है, इन दोनों के बीच में जो उभयनिष्ठ है वो डी और ई है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं D plus E equal to seventy और इसे हम समीकरण छः का नाम देते हैं। अब आगे कहा गया कि 50 दर्शक जो है हॉकी और बास्केटबॉल देखते हैं। ये है हॉकी और ये बास्केटबॉल, इन दोनों के बीच में जो उभयनिष्ठ है वो ई और एफ है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं E plus F equal to fifty, इसे हमने समीकरण सात नाम दिया। और अंत में कहा गया है कि 50 इन तीनों में से कोई खेल नहीं देखते, तो कोई खेल नहीं देखते वो इनके अलावा H में शामिल है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं h equal to fifty, इसे समीकरण आठ नाम देते हैं। अब इन सभी समीकरणों को लेकर के हमें A B C D E F G और एच का मान ज्ञात करना है। तो चलिए इसके लिए हम समीकरण एक को लेकर के चलते हैं। समीकरण एक को कुछ इस तरीके से लिखा जा सकता है, A plus B plus D plus E और plus C plus F plus G plus H equal to five hundred.
देखिए A B C D E F G H, ये A plus B plus C plus D plus E plus F plus H, इसको हमने कुछ इस क्रम में जमा लिया है। अब देखिए कि A plus B plus D plus E जो है ये 285 है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे 285 इसके स्थान पर, और plus C plus F plus G के लिए हमने लिखा है 195 माइनस डी प्लस ई, तो अब इसे आप लिखेंगे 195 माइनस डी प्लस ई, ये F plus जी के लिए है, और H का मान 50 यहाँ पर ज्ञात है, तो इस तरीके से ये इक्वल टू 500 है। अब इसे और आगे हल करें तो हम लिखेंगे 285 plus 195 plus 50 plus C minus D plus E equal to 500। इसे ऐड करेंगे तो आपको मिल जाएगा 530 प्लस सी माइनस, देखिए D plus E, D plus E समीकरण 6 से हम इसे 70 लिख सकते हैं, तो 70 ये आ जाएगा बराबर 500 समीकरण 6 से, समीकरण 6 से हमने D plus ई का मान यहाँ पर रख दिया, तो इस तरीके से आपको मिल जाएगा c equal to 570 minus five thirty equal to forty, तो आप लिखेंगे c equal to forty। ये हमें एक मान प्राप्त हुआ है, इसे हम समीकरण 9 का नाम देते हैं। चलिए अब आगे समीकरण 2 से कुछ सहायता लेते हैं। समीकरण 2 में ए, बी, डी और ई, इन सब का योग जो है ये दो सौ पचासी है, तो हम लिखेंगे A plus B plus D plus E equal to two eighty five. अब D plus ई का मान आपको 70 पता है, रख दीजिए तो मिलेगा A plus B plus seventy equal to two eighty five, या फिर इसे अब हल करेंगे तो मिल जाएगा A plus B equal to two fifteen, और इसे हमने समीकरण 10 का नाम दिया। अब आगे हल करने के लिए समीकरण 3 का उपयोग करते हैं। D plus E plus F plus G, ये 195 है, तो D plus E plus F plus G equal to 195। तो E plus F जो है ये 50 के बराबर है, E plus F, तो आप लिखेंगे D plus 50 plus G equal to 195। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा D plus जी, तो ये 50 उधर आप पक्षांतर कर देंगे तो ऋण आ जाएगा, और एक सौ पंचानवे ऋण 50 करेंगे तो आपको मिल जाएगा 145। तो D plus जी 145 है, इसे हमने समीकरण 11 नाम दिया है। अब आ जाते हैं समीकरण 4 से। समीकरण 4 का उपयोग करेंगे आगे हम हल करने के लिए। तो समीकरण 4 में क्या है, B plus C plus E plus F, ये 115 के बराबर है, और समीकरण 7 में E plus F जो है ये 50 दे दिया गया है। तो ये अब जब यहाँ पर हम रख देंगे तो B plus C plus E plus F, E plus F 50 हम यहाँ से मान रख देंगे, C का मान हमें 40 प्राप्त हो गया है और इस तरीके से हमें B का मान मिल जाएगा। तो b equal to one one five minus ninety करेंगे तो आपको मिल जाएगा 25। तो इस तरीके से b equal to twenty five हमें प्राप्त हुआ और इसे हम समीकरण 12 का नाम दे रहे हैं। अब समीकरण 5 से, समीकरण 5 में दिया गया है b plus E equal to forty five, तो b plus E equal to forty five दिया गया है, b का मान हमें 25 मिल गया है, तो हम लिखेंगे E equal to forty five minus twenty five. E का मान हमने ज्ञात करना है और b का मान हमें 25 यहाँ से मिल गया है। तो 25 plus E equal to forty five, तो E equal to forty five minus twenty five, और इसे जब आप हल करेंगे तो मिल जाएगा आपको 20, और इसको हम नाम दे रहे हैं समीकरण 13 का। अब समीकरण 7 में देखिए, समीकरण 7 में E plus F equal to fifty दिया गया है, E plus F equal to fifty, E का मान हमें 20 मिल गया है, तो आप लिखेंगे 20 plus F equal to fifty या फिर F equal to fifty minus twenty, तो आपको मिल जाएगा F equal to thirty, और ये समीकरण 14 है। अब समीकरण 6 में चलते हैं। 6 में दिया गया d plus E equal to seventy, d plus E equal to seventy, E का मान आपको 20 मिल चुका है, तो d plus twenty equal to seventy, और इसे जब आप हल करेंगे तो मिल जाएगा d equal to fifty, seventy minus twenty that is fifty, और इसे हम समीकरण 15 का नाम दे रहे हैं। अब आ जाते हैं समीकरण 3 से। समीकरण 3 में देखिए d plus E plus F plus G ये 195 के बराबर है, d plus E plus F plus G equal to one ninety five, तो d का मान है 50, E का मान है 20, F का मान है 30 और G का मान हमें यहाँ से मिल जाएगा। तो इसे आप जब हल करेंगे तो मिल जाएगा, इसे आप ऐड करेंगे मिलेगा 100, तो 195 माइनस 100 करेंगे तो मिल जाएगा 95। तो इस तरीके से g equal to आपको मिल गया है 95 और ये समीकरण 16 हो गया। अब समीकरण 2 से, समीकरण 2 से a plus B plus D plus E ये 285 के बराबर है। A का मान हमें ज्ञात करना है, B का मान 25 यहाँ पर है रख दीजिए, D का मान 50 मिला है रख दीजिए, E का मान 20 मिला है यहाँ पर रख दीजिए, इक्वल टू 285। अब जब आप इसे हल करेंगे तो आपको मिलेगा a equal to two eighty five minus ninety five equal to one ninety, तो यहाँ से मिल गया a equal to one ninety और इसे हम समीकरण 17 का नाम दे रहे हैं। तो अब प्रश्न पर चलते हैं जहां पर हमें कहा गया था तीनों खेल देखने वालों की संख्या।
तीनों खेल देखने वालों की संख्या, इसका मतलब ये है कि फुटबॉल, वॉलीबॉल, फुटबॉल, बास्केटबॉल और हॉकी, इन सब में जो कॉमन है वो है ई। तो यही वह दर्शक की संख्या है जो कि तीनों खेलों को देखते हैं। तो इस तरीके से हम लिखेंगे ई इक्वल टू और ई का मान हमें मिला है ट्वेंटी। ये देखिए, तो तीनों खेल देखने वाले दर्शकों की संख्या जो होगी ये ट्वेंटी होगी। अब आगे पूछा गया केवल एक खेल देखने वाले दर्शकों की संख्या, तो हम लिखेंगे, देखिए ये ए है, ये किसी भी दो इंटरसेक्शन, दो समुच्चयों के इंटरसेक्शन पे नहीं आ रहा है, तो ये जो ए संख्या ये केवल एक खेल देखता है। उसी प्रकार सेट बी में सी जो है ये केवल एक खेल देखता है और एच सेट जो है इसमें केवल जी है जो एक खेल देखता है। तो इस तरीके से केवल एक खेल देखने वाले दर्शकों की जो संख्या होगी वो A plus C plus G होगी। और आप इसमें जब मान रखेंगे तो आपको मिल जाएगा 190 प्लस 40 प्लस 95 इक्वल टू 325 और यही 325 जो है वो केवल एक खेल देखने वाले दर्शकों की संख्या है। तो यही हमें ज्ञात करना था। पहला था तीन खेल देखने वालों की संख्या में 20 प्राप्त हुआ और केवल एक खेल देखने वाले दर्शकों की संख्या 325 हमें प्राप्त हुआ। तो इस तरीके से आप समुच्चय के सिद्धांत का उपयोग करके इस तरीके के व्यवहारिक प्रश्नों को हल कर सकते हैं।